हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी मीन राशि है तो इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, क्योंकि जैसे कि आपने थंबनेल में पढ़ा ही कि जानिए वो कौन सी राशि है जो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है और साथ में पांच राजयोगों का निर्माण होने जा रहा है, वो कौन से राजयोग हैं और क्या रिजल्ट आपको देने वाले हैं, ये हम विस्तार से समझेंगे। परंतु साथ में एक बहुत महत्वपूर्ण बात है, एक दुर्योग भी बनने जा रहा है, तो इसका भी क्या प्रभाव होगा, क्या सावधानी आपको रखनी होगी, ये भी हम जानेंगे। और प्रिय दर्शकों, हम उपाय भी जानेंगे और ये भी जानेंगे कि ये रिजल्ट आपको मिलेंगे, कितनी मात्रा में मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, क्योंकि आप बहुत सारी वीडियो देखते हैं और कंफ्यूज रहते हैं कि कोई बता रहा कि बहुत अच्छा हो रहा है तो फिर दूसरा कोई बता रहा है कि बहुत बुरा हो रहा है, परंतु हो क्या रहा है और होगा क्या, इस बात को बहुत ज़्यादा आप चिंतित होते हैं, कंफ्यूज होते हैं। इसीलिए मैंने पिछले महीने एक सीरीज चालू की थी जिसमें एक तारीख से लेकर लास्ट तारीख पूरे महीने का कहा जाए तो जो ग्रहों के परिवर्तन होते हैं सभी का प्रभाव एक साथ मैंने बताया था, तो उसे आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया और इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आपके अब कमेंट आ रहे थे कि इस महीने आपने बनाए नहीं वो सीरीज़ को, क्योंकि ये था कि लोगों को जो है तो हो सकता पसंद ना आई हो, तो हमने अभी इस महीने नहीं बनाई थी, परंतु आप लोगों के कमेंट मैसेज आ रहे थे, कॉल आ रहे थे, तो अभी इस सीरीज़ को हम आगे भी जारी रखेंगे और जनवरी में प्रयत्न होगा कि जल्दी से जल्दी प्राप्त हो सके आपको स्टार्टिंग में ही। परंतु इस बार थोड़ा लेट हुआ है और परंतु ये समय बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत सही समय में बन रही वीडियो, क्योंकि इसी समय ग्रहों के परिवर्तन बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। तो आइए समझ लेते हैं वो कौन से राजयोग हैं। तो राजयोगों की बात की जाए तो सबसे पहला राजयोग है, सूर्य अपना राशि परिवर्तन करने वाले हैं और कर ही चुके हैं, क्योंकि ये 16 दिसंबर को अपना राशि परिवर्तन कर चुके हैं। मंगल की राशि वृश्चिक राशि को छोड़ के देवगुरु बृहस्पति की राशि धनु राशि में अब गोचर कर रहे हैं। इसकी वीडियो आपने चैनल में देखी भी होगी। तो ये देवगुरु बृहस्पति के साथ नवम पंचम राजयोग में आ चुके हैं। परंतु इसके अलावा एक बहुत महत्वपूर्ण तारीख है, वो कौन सी है? 28 तारीख। 28 दिसंबर को मंगल अपना राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं और ये यहाँ पर बहुत लंबे समय तक रहेंगे, क्योंकि अपनी राशि को ही छोड़ के वृश्चिक राशि को और देवगुरु बृहस्पति की राशि धनु राशि में ये भी गोचर करेंगे। तो ये धनु राशि में जैसे ही गोचर करेंगे तो सूर्य भी पहले से ही यहाँ बैठे होंगे, तो यहाँ पर सौर योग का निर्माण हो जाएगा, जो कि बहुत महत्वपूर्ण राजयोग होता है। और साथ में देवगुरु बृहस्पति के साथ भी ये नवम पंचम राजयोग में आ जाएंगे। तो देखिए कितनी कमाल की बात है यहाँ पर कि एक तो नवम पंचम राजयोग दो बन रहे हैं, वो भी एक ही ग्रह से, अर्थात देवगुरु बृहस्पति से दोनों ग्रह नवम पंचम राजयोग में हैं, और साथ में इधर एक ही राशि में धनु राशि में ही सूर्य और मंगल दोनों बैठे हुए हैं।
और तो एक तो नवम पंचम राजयोग बहुत पावरफुल हो चुका है और दूसरा सौर योग भी बहुत पावरफुल हो चुका है, इसलिए बहुत विशेष राजयोग, तीन तीन राजयोग बन रहे हैं। फिर चौथा राजयोग है बुधादित्य योग, क्योंकि देव गुरु बृहस्पति की राशि में सूर्य गोचर कर रहे हैं और बुध भी गोचर करेंगे, इससे बुधादित्य योग का निर्माण भी हो जाएगा। साथ में देखा जाए तो यहाँ पर शुक्रदेव, शुक्र 25 दिसंबर को राशि परिवर्तन करके अपनी राशि को छोड़ के तुला राशि को, और अब आएंगे मंगल की राशि वृश्चिक राशि में। तो ये जैसे ही यहाँ आ जाएंगे तो 28 दिसंबर को फिर बुध भी आ जाएंगे वृश्चिक में। तो वृश्चिक में ये बुध भी आएंगे तो लक्ष्मी नारायण योग का निर्माण हो जाएगा। तो ये पांच राजयोग हैं जिनके प्रभाव आपको मिलने वाले हैं। और दुर्योग को समझना बेहद जरूरी है, क्योंकि आप राजयोग को समझ रहे हैं परंतु दुर्योग बहुत महत्वपूर्ण है। यह है शुक्र और बुध के द्वारा बनाया हुआ। शुक्र 25 दिसंबर को जैसे यहाँ पर आएंगे तो सूर्य के साथ हो जाएंगे द्वादश के संबंध में। फिर मंगल जैसे 28 को आएंगे तो वैसे ये मंगल के साथ भी हो जाएंगे द्वादश के संबंध में। फिर बुध 28 तारीख को आएंगे वृश्चिक में, वैसे सूर्य और मंगल के साथ ये भी द्वादश के संबंध में आ जाएंगे। तो ये दुर्योग बहुत खतरनाक कहा जाए तो है, मैं डरा नहीं रहा हूं, समझाने वाला हूं। तो यदि समझेंगे, पूरा वीडियो देखेंगे तो सब कुछ आपको क्लियर मालूम पड़ पाएगा क्या है। अब द्वादश का संबंध खतरनाक क्यों है? क्योंकि शुक्र कौन है? शुक्र है सुख, शुक्र है ईश्वर, शुक्र है आपकी इच्छाएं, जो आज के समय में हम घर, गाड़ी, बंगला आदि चाहते हैं, सब कुछ चाहते हैं, जीवन में सब कुछ हो हमारे पास, वो सब चीज़ों में शुक्र का बहुत ज़्यादा आधिपत्य होता है। और जो लोग फिल्म इंडस्ट्री में काम करते हैं, कला के क्षेत्रों में काम करते हैं, गायन वादन आदि के क्षेत्रों में काम करते हैं, वहाँ पर शुक्र का बहुत प्रभाव होता है। साथ में दाम्पत्य जीवन, अब मैं इसीलिए कह रहा था कि बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि दाम्पत्य जीवन, मैरिज लाइफ, मैरिज लाइफ में शुक्र का बहुत ज़्यादा प्रभाव होता है। बुध की बात की जाए तो बुध के बिना तो कुछ हो ही नहीं सकता, क्योंकि बुध कौन है? बुद्धि। बिना बुद्धि के कोई काम कर सकते हैं क्या? नहीं। बिना बुद्धि के निर्णय के कुछ भी हम नहीं कर सकते। हमको भोजन भी करना हो, खाना भी खाना हो, तो उसके लिए सोचना पड़ेगा क्या खाएं, क्या ना खाएं, कैसे खाएं, ये ठीक है कि नहीं हमारे स्वास्थ्य के लिए, किसी भी तरह। तो एक कोई भी काम हमको करना हो उसके लिए बुद्धि का इस्तेमाल तो होता ही है। तो ये भी द्वादश के संबंध में आ रहे हैं। तो आइए सबसे पहले समझ लेते हैं राजयोगों का प्रभाव। तो राजयोगों का प्रभाव देखा जाए तो आपके जीवन में यदि बहुत महत्वपूर्ण बात है ये कि करियर को लेके यदि आप बहुत ज़्यादा चिंतित थे, करियर को लेके आप परेशान थे, आप काम तो कर रहे थे अपनी तरफ से बहुत ज़्यादा, पर आपको क्रेडिट नहीं मिल रहा था। आप जितना बेहतर काम कर रहे थे उतने हिसाब से देखा जाए तो आपको प्रमोशन भी मिलना चाहिए और सैलरी में भी बढ़ोतरी होनी चाहिए। तो ना तो प्रमोशन मिल रहा था और ना सैलरी बढ़ रही थी, तो अब प्रमोशन भी होगा और सैलरी भी बढ़ेगी। साथ में जो लोग जॉब के लिए प्रयत्न कर रहे थे, इंटरव्यू दे दे के थक गए थे, बहुत प्रयत्न कर रहे थे, या आप अपना जॉब चेंज करना चाहते थे कि यहाँ नहीं जम रहा चलो चेंज ही कर लेते हैं, या आप जहाँ पर कर रहे हैं जॉब उससे अच्छा ऑफर कोई मिल गया वहाँ पर आप चेंज करना चाहते थे, अब ये मौका है चेंज, चेंज कर सकेंगे। और जो लोग जॉब के लिए प्रयत्न कर रहे थे उनको भी जॉब मिल सकेगा। इसके अलावा देखा जाए तो आप सरकारी क्षेत्र से जुड़े हुए काम कोई भी करना चाहते थे, वो अटके हुए थे, तो वहाँ पर भी आपको अब विजय प्राप्त होने वाली है। घर, गाड़ी, बंगला ये सब लेना चाहते तो ले सकते हैं। खासकर भूमि भवन का काम अर्थात अर्थात प्रॉपर्टी का काम, या आप घर लेना चाहते थे या बनाना चाहते थे, तो ये आप कर सकते हैं इस समय। और इस समय योग सहयोग भी बनेंगे कि आपको चीज़ें प्राप्त हों। और उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है जो लोग क्या करने करते हैं, प्रॉपर्टी का काम, बिल्डर हैं या ब्रोकर हैं, तो ये समय होगा आपको लाभ मिलने वाला है। और आपके जीवन में समस्याएं थी कि भाई घर बिक ही नहीं रहा है, फ्लैट बिक ही नहीं रहा है, आप कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्शन का काम चालू कर दिए हैं, मतलब बनाना चालू कर दिए हैं, परंतु कोई आ ही नहीं रहा खरीदने, तो अब इस समय ग्राहक आपके बढ़ने वाले हैं। या आप ब्रोकर हैं तो कोई रूम खरीद ही नहीं रहा या भाड़े से ही नहीं ले रहा है, तो इस समय अब आपको योग संयोग मिलेगा। और इसके अलावा देखा जाए तो लोगों का भी सहयोग मिलने वाला है। और यदि आप संतान को लेकर चिंतित थे तो संतान की स्थितियों में सुधार होगा। या आप का बच्चा पढ़ाई कर रहा है और वो कहीं ना कहीं पढ़ाई में कमज़ोर है, पढ़ाई में वो उतना अच्छा रिजल्ट नहीं ला पाता है, उतनी मेहनत नहीं कर पाता है, कहीं ना कहीं मन उसका भ्रमित रहता है, तो पढ़ाई में मन लगेगा बच्चों का और वो अच्छे रिजल्ट ला सकेंगे, अच्छी मेहनत कर सकेंगे। और धन में भी वृद्धि, कौन से धन में? बैंक बैलेंस में। जो लोग चिंतित थे इसको लेके कि हमारे जीवन में धन आता तो है, इधर से भी आ रहा है, इधर से भी आ रहा है, खूब धन आ रहा है, परंतु टिकता नहीं है। तो अब धन आएगा भी और टिकेगा भी। तो प्रिय दर्शकों, ये कुछ लाभ थे जो कि आपके जीवन में अब मिलने वाले हैं, परंतु अब सावधानियां भी समझ लेते हैं। सावधानियां क्या हैं? विपरीत का सम्मान करना, पुरुष है तो स्त्री का सम्मान करना और स्त्री है तो पुरुष का सम्मान करना। साथ में कोई भी निर्णय ले रहे हैं, छोटा हो या बड़ा हो, बहुत सावधानी के साथ लें। किसी को कुछ कहने से पहले आपको सौ बार सोचना चाहिए इसका क्या परिणाम होगा। अपनी वाणी में संयम रखना।
और साथ में कोई भी यदि आप डील कर रहे हैं, कोई भी चीज़ें खासकर लग्जरी की चीज़ें यदि खरीद रहे हैं तो वहाँ पर सावधान रहें, आपके साथ कोई धोखाधड़ी कर सकता है। इसके अलावा यदि आप जॉब के लिए इंटरव्यू देने जा रहे हैं या आप जॉब कर रहे हैं तो वहाँ पर जो लोग आपके आसपास हैं उनका सहयोग लीजिए, परंतु उनके साथ अपनी बात शेयर मत करिए। यदि उनके साथ यदि आप बात शेयर करेंगे तो फिर मुश्किल में फंस सकते हैं। सहयोग लीजिए, उनसे जानिए समझिए, परंतु अपनी बातें, गुप्त बातें शेयर नहीं करना है किसी के साथ भी। इन बातों का ध्यान रखें। बाकी मैंने बताया कि निर्णय लेना बहुत महत्वपूर्ण होगा, बहुत सावधानी के साथ लें। और प्रिय दर्शकों, देखा जाए तो ये सावधानियां तो ठीक ही हैं, परंतु हम एक बात जो बहुत महत्वपूर्ण है इसको समझना, जो मैं हमेशा कहा करता हूँ कि ये जो राजयोग ग्रह बनाने जा रहे हैं या दुर्योग बनाने जा रहे हैं, इन ग्रहों की स्थिति आप अपनी जन्म कुंडली में चेक करिए, क्योंकि ये तो गोचर का प्रभाव है, परंतु यदि ये जन्म कुंडली में आपकी अच्छी स्थिति में है, मजबूत हैं, तो आपको रिजल्ट देंगे, और यदि कमजोर अवस्था में है, पीड़ित है, तो ये रिजल्ट ना मिले या तो बहुत कम मात्रा में मिले। तो इसलिए जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति चेक करना, महादशाएं आदि चेक करना बेहद जरूरी है। या तो आप अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं, कुंडली दिखा सकते हैं और जान सकते हैं। और अब हम उपाय की बात कर लेते हैं। तो उपाय के रूप में आपको भगवान नारायण और माता लक्ष्मी की आराधना करनी है, जिससे आपके जीवन में जो समस्याएं हैं दूर हो जाए। ओम श्री महालक्ष्मी नमः इस मंत्र का जप कर सकते हैं, श्री सूक्तम का पाठ कर सकते हैं, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ कर सकते हैं और भगवान नारायण और माता लक्ष्मी की जितनी ज़्यादा आराधना कर सकते हैं उतना करें। और मन में, क्योंकि देखिए इसमें पैसा नहीं लगना है, हरि ओम हरि ओम हरि ओम जपते रहिए। हरि कौन है? भगवान नारायण। और जय माँ लक्ष्मी जय माँ लक्ष्मी भी जपते रहिए, इससे माता की और भगवान नारायण की कृपा प्राप्त होगी। कमेंट में हरि ओम लिखना है और जय माँ लक्ष्मी लिखना है, जिससे बाद में समय मिले ना मिले अभी स्मरण कर सकें। लिखने के साथ बोलना भी है, एक बार लिख रहे हैं दस पचास सौ बार जितना ज़्यादा बोल सकते हैं तो बोलिए। तो प्रिय दर्शकों, इन बातों का ध्यान रखिए, ये उपाय करिए और आपके जीवन में सब कुछ बेहतर हो, यही हमारी कामनाएं हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये सीरीज चालू रखना ठीक रहेगा कि नहीं, क्योंकि आने वाला जो महीना जनवरी है उसमें हम कोशिश करेंगे जल्दी से जल्दी आपको प्राप्त हो सके, यदि आप लोगों के कमेंट आते हैं तो। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।